अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाता है कि अबीरा के घर आते ही मासा उसकी आरती उतारने के लिए जाती है, लेकिन दादी सा मासा को रोक देती है। वो कहती है कि कोई ज़रूरत नहीं है इस लड़की की आरती उतारने की। ये जब जब घर में आती है तो मुसीबत अपने साथ लेकर आती है। अबीरा दादी सा की बात सुनने के बाद ऐसे ही घर में जाने लगती है, लेकिन उसके पैर में चोट लगी होने के कारण वो ठीक से चल नहीं पाती। तभी अरमान वहाँ आता है। वो अबीरा को उठाकर उसके रूम तक लेकर जाता है और उसे रेस्ट करने के लिए कहता है। फिर अरमान किचन में जाकर उसके लिए खाना बनाने लगता है। तभी रूही वहाँ जाती है। रूही कहती है कि अरमान तुम रुको, मैं खाना बना देती हूँ। लेकिन अरमान नहीं मानता। वो उससे कहता है कि तुम्हें पता है ना, अबीरा केवल मेरे ही हाथ का खाना खाती है, तो उसके लिए मुझे खाना बनाना पड़ेगा। वो याद करता है कि पिछली बार जब रूही ने उसके लिए मैगी बनाई थी तो अबीरा ने उसे खाने से साफ इनकार कर दिया था। इसीलिए अरमान अपने हाथों से खाना बनाकर अबीरा के पास ले जाने लगता है।